दोस्तों, मैं prabhat tiwari स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल prabhat tiwari study iq पे। UPSSSC anm स्वास्थ्य कर्मी के परिणाम को लेकर दोस्तों आप लोगों का बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा था और कट ऑफ को लेकर दोस्तों बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा था कि कट ऑफ क्या रहने वाली है। ठीक है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। उससे पहले रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि चैनल पर नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना। दूसरी बात दोस्तों, सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ upsssc anm की जो कट ऑफ लगेगी और जो आप लोग का रिजल्ट आएगा दोस्तों, उसका लिंक मैंने description box में दे दिया है, आप लोग वहां से चेक कर सकते हैं। और अगर आप लोग गूगल के माध्यम से चेक करना चाहते हैं तो चलिए मैं गूगल के माध्यम से दिखाता हूं, क्योंकि जो भी नोटिस आती है और जो भी रिजल्ट संबंधित अपडेट आती है सबसे पहले यहीं आप लोगों को प्रोवाइड की जाती है। गूगल पे दोस्तों आने के बाद यहां पर आपको सर्च करना होगा P K R result dot com. जैसे P K R result dot com search करेंगे कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा और सबसे ऊपर ही आपको पी के आर रिजल्ट की ऑफिशियल साइट मिलेगी और यहां पर आप लोग क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। और सबसे ऊपर ही दोस्तों यहां पर देख रहे हैं upsssc anm result का। जैसे ही रिजल्ट का सेक्शन अपलोड हो जाएगा तुरंत ही यहां से दोस्तों आप लोग देख सकते हैं। आप लोगों से निवेदन करना चाहता हूं कि इस साइट पर लगातार आप लोग विजिट करते रहें। अब दोस्तों बात यहां पर आ जाती है कि यूपी ट्रिपल सी आयोग की तरफ से जो बयानबाजी कही गई है आपके रिजल्ट को लेकर और जो आप लोग की कट ऑफ को लेकर, जो इंटरनल सोर्सेस मिले दोस्तों उसके मुताबिक इस बार जो है कट ऑफ आप लोग की बहुत कम जाने वाली है, जिसका 33 प्लस मार्क्स बन रहा है। ठीक है, जिनके 33% से ज़्यादा मार्क्स बन रहे हैं उनको यहां पर आप लोग का जो एएनएम स्वास्थ्यकर्मी की भर्ती में दोस्तों आपका सिलेक्शन हो जाएगा, एक सीट अपनी पक्की समझिए। ठीक है, तो आप लोग पैनिक ना हो। रिजल्ट के संबंध में अपडेट ये है कि रिजल्ट आपका किसी भी वक्त जारी हो सकता है, रिजल्ट बिल्कुल बन के तैयार हो गया। ठीक है, कभी भी नोटिस जारी करके आप लोगों का रिजल्ट प्रोवाइड किया जा सकता है। चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करना। जय हिंद, जय भारत।